है हलो क्लास 4 वेलकम टू यॉर ऑणलाइन क्लास यह आपकी English की क्लास है और यह आपकी English डिडर की न्यूंग बुक जिसका नेम है स्पिपिंग स्टॉन जिसका मिंस होता है सीड़ी का पत्थर यानि जो पत्थर आपको step wise आपकी success की तरफ ले कर जाए ओके और ये आपकी class की new English की book है जिसके first chapter के साथ आज हम इसकी starting कर जाएं ओके let's start आपके first chapter का name है my dog क्या निम है first chapter का my dog मेरा dog के a glimpse means होता है एक जहलक इस chapter के बारे में is there anything that you treasure a lot क्या ऐसी कोई चीज है जो आपके लिए बहुत ज्यादा कीमती हो it could be a gift you got on your birthday यह गया हो सकता है जो आपको आपके birthday पर मिला हो or something you bought from your pocket money और कुछ ऐसा भी जिसे आपने अपनी pocket money से खरीदा हो this poem is about a little dog who is treasured by his master यह poem एक छोटे से dog के बारे में है जो अपने मालिक का क्या है treasure है यानि खजाना है उनके लिए बहुत ज़्यादा कीमती है okay चलिए लेखते हैं सबसे पहले आ dog है कैसा यह देखो यह जो dog है यह अपने मालिक के लिए पहुत ज़्यादा कीमती है ठीक है let's start our point have you seen a little dog क्या आपने एक छोटा dog देखा है and if you are about इधर उदर कहीं भी यहां वहां कहीं भी कोई dog देखा है a raggy dog raggy का मतलब होता है बालदार ठीक है न और a shaggy dog shaggy का means होता है रवेदार यानि जिसके रवेदार होते हैं बहुत सारे एकदम soft soft बड़े बड़े फर वाला जो dog होता है उसको बोलते हैं who was always looking out जो की हमेशा क्या करता रहता है looking out for some fresh mischief कोई नई शरारत करने के बारे में हमेशा इदर उदर देखता रहता है ठीक है उसे हमेशा किसकी और उसका मेशा शरारत करने में धाल रहता है which he thinks he really ought to do जिसके बारे में उसे ऐसा लगता है या वो यह सोचता है कि यह तो उसे really सच में करनी ही चाहिए he is very likely at this minute biting someone's shoe वो संभवता है या निश्चित रूप से इस समय क्या कर रहा है किसी का shoe bite कर रहा है यानि किसी का जूता खा रहा है यह देखो काट रहा है ना यह जूते गोई देखो किसी का shoe उठा रहा है इसने और इसको cut कर रहा है mouth में ले रखा है ठीक है तो यह बात at this minute की है और इस पल यही कर रहा है if you see that little dog अगर आप इस छोटे से dog को देखते हो his tail up in the air तो इसकी जो tail है पूंच जो है वो में उपर उठी हुई है ना अक्स से जुखते हैं where we tell a curly tail đi होता है वो tail जो हो गुमावदार हो ठीक है घुमावदार जो tell हो इससे बीच में से मूड़ी हुई यह देखे यह वह ना इससे घुमावदार के और curly होती है जो घुंग्राले बाल होते है ना घुंग्राले तो curly tail मतलब घुंग्राले बालों वाले इसकी क्या है? tail है a dog who doesn't care एक ऐसा dog जो care नहीं करता for any other dog he meets कि कोई दूसरा और dog उसे मिले not even for himself या ना सिर्फ अपने लिए then hide your mats ठीक है तो क्या करता है? वो अपनी mats छुपा देता है and put your meat upon the topmost chef और जो उसकी खाने पीने की चीज़े हैं उसे वो topmost safe यानि सबसे उंची अलमारी का जो box है उसमें रख देता है if you see a little dog अगर आप इस छोटे से dog को देखते हैं barking at the car ये क्या करता है? cars पर भूंकता है रगी dog अशागी dog जैसा पहले आया था रगी मिनस होता है बालता और ये रोएदाद फरवला जो डोग होता फिर आइस लाइक twinkling stars और इसकी आइसी हैं जैसे की चमकते हुए सितारे ठीक है? देखो ये रह dog इसकी आप आइस देखिए इसकी टेल देखिए इसके जो बाल है जो भी quality इसकी इस पोई में विताएगी है वो जस्ट वैसी ही है बिल्कुल आप देखे हैं next just let me know सिर्फ मुझे जानने दो for though he was bad as bad as bad can be वह है और he is bad वो बुरा है मैं जानता हूँ वो बुरा है और इतना बुरा जितना की हो सकता है I would not change that dog मैं उस कुटे को बिल्कुल भी बदल नहीं पाया for all the treasures of the sea जैसे की समुंदर में कितना सारा खजाना चुपा होता है मालो हीरे हैं से बोलता भी मिलते हैं समुंदर में उस तरीके से जैसे उसको कोई बदल नहीं सकता वैसे मैं इस जोप को बदल नहीं सकता यह लिखा है यह लिखा है और इस पायम की हम देख लेते हैं न्यू वर्स जो आपको अपनी नोट बुक में राइट करने हैं फरस्ट इस अबाउट यहां पर अबाउट का मीनिंग है यह एंड यहां वहां इधर उधर रहेगी रफ या मतलब इसको बालदार भी बोलते हैं या फिर खुर्दरा जो होता है न रफ वो भी बोलते हैं शैगी मिन्स होता है having long, thick and untidy hairy fur ठीक है इसके लंबे, मोटे और untidy बाल होते हैं बहुत सारे fur वाला जो रोग होता है उसको शैगी बोलते हैं मिस्चीफ होती है playful misbehavior यानि खेल-खेल में misbehave करना उसको शरारत भी बोल सकते हो आप very likely मतलब most probably यानि संभवता यानि इस चिद रूप से फिलार वो क्या गर रहा है वहली होता है moving round about ठीक है यह मतलब एक तब move करती हुई round करती हुई ठीक है goal मतलब गुमावदार जो होती है उस तरीके से ठीक है तो आज का आपका homework रहेगा write and learn these new words in your notebook typically thanks and have a nice new students